हेलो एवरीवन, आज मेरी बेटी ना टीवी में कार्टून देख रही थी, तो पता नहीं उसे कार्टून देखते हुए अचानक से क्या हुआ, वो मुझसे डिमांड करने लगी pizza की और बोलने लगी मम्मा pizza, मम्मा pizza. तो मैंने सोचा लाओ उसके लिए pizza बना देती हूँ। तो देखिए ये हम pizza ना बहुत क्विक एंड सिंपल बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और एकदम तवे पर बनाएंगे, इसके लिए हमें ओवन की भी ज़रूरत नहीं है। तो इसके लिए मैंने वेजीज़ कट करके रख लिए हैं। आपके पास जो भी वेजीज़ अवेलेबल हैं आप उसे कट कर सकते हैं, और अगर आपके पास कॉर्न्स हैं ना तो और भी अच्छा है, स्वीट कॉर्न्स, तो वो और भी अच्छा टेस्ट देगी और कलरफुल लगेगी। तो सर ले लेते हैं इसके लिए ब्रेड्स, क्योंकि हम bread pizza बना रहे हैं, क्योंकि bread pizza बहुत इंस्टेंट क्विक बन जाता है और एकदम सिंपल होता है। और अगर आप ब्राउन ब्रेड लेंगे तो और भी ज़्यादा हेल्दी होगा। तो ब्रेड के स्लाइसेस ले लिए हैं और अब हमने डाली है सॉस या pizza सॉस, या फिर आप रेड चिली सॉस भी इसके ऊपर डाल सकते हैं। आपको आपके पास जो सॉस अवेलेबल है आप वो डाल दीजिए, Schezwan sauce, red chilli sauce या केचप वगैरह कुछ भी। तो इसको अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए, ज़्यादा मोटी लेयर नहीं लगानी है, पतली पतली बस कवर कर देना है। और अब डाल दीजिए मेयोनीज़। मेयोनीज़ से थोड़ा सा बटरी और थोड़ा सा क्रीमी टेस्ट आता है तो अच्छा लगता है। और अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो ये भी स्किप कर सकते हैं। तो मेयोनीज़ को भी स्प्रेड कर लीजिए पूरी ब्रेड पर। तो पहले तो मैं दो ब्रेड स्लाइसेस के pizza बनाऊंगी, उसके बाद मैं और भी बनाऊंगी। तो अब कवर कर लिया है। अब डाल दीजिए थोड़ा सा चटपटीपन के लिए green chilli sauce, it's also optional, तो मैंने तो ऐड कर दिया है। तो ये pizza बनकर बहुत रेडी, अच्छा लगता है और बहुत खाने में टेस्टी होता है। तो अब चलते हैं टॉपिंग्स की तरफ। तो मैंने अपनी वेजिटेबल्स की टॉपिंग्स कर ली है। आप चाहें तो इसको पहले से एक बाउल में मिक्स कर सकते हैं सारी वेजीज़ को, उसके बाद भी वैसे टॉपिंग कर सकते हैं और चाहें तो ऐसे भी डाल सकते हैं। मैंने तो एक एक करके इस तरीके से डाल दिया है। अब हम सीजनिंग कर लेते हैं। सीजनिंग के लिए मेरे पास ऑरेगेनो था और चिली फ्लेक्स था और ब्लैक पेपर पाउडर, तो मैंने बस इन्हीं चीज़ों की सीजनिंग की है। और अब डाल देते हैं चीज़। चीज़ मैं डाल रही हूँ, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा चीज़ नहीं ऐड करूँगी, नॉर्मल चीज़ ऐड करूँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा चीज़ भी अच्छा नहीं लगता है। थोड़ा सा वेजिटेबल्स का भी फ्लेवर आना चाहिए। तो मैंने चीज़ ऐड कर दिया है और हम चलते हैं इसे पैन पर सेकने की तरफ। आप चाहें तो इसे तवे पर भी सेक ले सेक सकते हैं। तो हमने पैन पे थोड़ा सा बटर लगा दिया है और बटर लगा के उसको फैला दिया है और एक साइड में एक स्लाइस रखेंगे और दूसरे साइड में दूसरा स्लाइस ऐड कर देंगे। और बस इसकी आंच जो आपको बिल्कुल हल्की रखनी है और दो तीन मिनट के लिए बस आपको इसको कुक कर लेना है कवर करके।
तो देखिए दो तीन मिनट बाद हम इसको चेक करते हैं तो ये जब आपकी चीज़ मेल्ट होने लगे तो मीन्स ये कुक हो चुका है। ये देखिए क्रिस्पी भी हो चुका है। जब ये इसकी ब्रेड की स्लाइसेस जो आप देख रहे हैं ना, ये साइडों से उठी उठी लग रही हैं क्योंकि ये ब्रेड भी नीचे से क्रिस्पी हो चुका है। आँच को बिल्कुल आपको हल्का रखना है, अदरवाइज़ वो जल जाएगा नीचे से। तो हम इसको सर्व कर लेते हैं प्लेट में। इसी तरीके से दूसरा स्लाइस भी उठा लेंगे और सर्व कर लेंगे। अब दोबारा से पैन में डाल लेंगे ऑयल या फिर घी या फिर बटर। अब इस बार चार स्लाइसेस का एक साथ बनाऊंगी तो टॉपिंग्स लगा लिया है, सीजनिंग भी अब मैं हाथ के हाथ कर दे रही हूँ क्योंकि अब मुझे एक साथ बनाना है, थोड़ा सा टाइम भी सेव करना है। और सीजनिंग में वही चिली फ्लेक्स, ओरेगेनो या ब्लैक पेपर पाउडर ये सब डाल सकते हैं। चाहे तो आप थोड़ा सा नमक भी ऊपर से ऐड कर सकते हैं। और इस बार मैं चीज़ डालूँगी थोड़ा सा ज़्यादा। तो एक साथ इसलिए बना रहे हैं क्योंकि अब वेट नहीं हो रहा है, भूख भी लग रही है, तो जल्दी से बन के रेडी हो जाएगा, टाइम भी सेव होगा। तो अब मैं डाल दे रही हूँ इसमें ग्रेटेड चीज़। आप चाहें तो इसमें चीज़ स्लाइस भी डाल सकते हैं या फिर ऐसे ग्रेट करके, या मोज़रेला, ये मोज़रेला चीज़ है जो मैं ग्रेट करके डाल रही हूँ। तो देखिए इस बार मैंने पहले से थोड़ा ज़्यादा चीज़ डाला है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा भी नहीं होगा बनने के बाद। फिर से तवे को ग्रीस कर लिया है और अब आहिस्ता से मैं चारों स्लाइसेस ना एक साथ एडजस्ट करूँगी। अब देखेंगे कैसे एडजस्ट होते हैं या नहीं, जो भी थोड़ा बहुत भी होगा एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए हो गए हैं एडजस्ट एक साथ चारों स्लाइसेस। अब कवर कर देते हैं और तीन से चार मिनट के लिए इसको कुक कर लेते हैं। तो देखिए बिल्कुल रेडी हो चुका है, चीज़ मेल्ट हो गई है। देखिए ज़्यादा फालतू चीज़ नहीं लग रहा है इसमें, इतना है कि आराम से खाया भी जाएगा और अच्छा भी लगेगा। तो bread pizza ऑन tawa या ऑन पैन बनकर बिल्कुल रेडी है। बहुत टेस्टी है, बहुत यम्मी है, ज़रूर बनाइएगा। बहुत इंस्टेंट और बहुत क्विक एंड सिंपल रेसिपी है, इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा एफर्ट्स नहीं है, एकदम क्विकली बन जाता है, सिंपल बन जाता है। पाँच से दस मिनट के अंदर ये रेसिपी बन के तैयार हो जाती है। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो बराबर में बेल आइकन है ना उसको प्रेस कर दीजिएगा, ब्लैक पर क्लिक कर दीजिएगा।
तो देखिए कितना ज़बरदस्त लग रहा है। मेरी बेटी ने इसे बहुत शौक़ से खाया क्योंकि बच्चे अक्सर वेजिटेबल्स नहीं खाते हैं, तो हम अगर उन्हें इस तरीके से उन्हें देंगे बिल्कुल टेस्टी वेजिटेबल्स तो वो ज़रूर खाएंगे। आप चाहें तो bread pizza बना सकते हैं या बर्गर pizza बना सकते हैं बर्गर बन से, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि pizza बेस हमारे पास हमेशा अवेलेबल हो, पर ब्रेड इजीली अवेलेबल होते हैं।
तो मैं आपको एक pizza ब्रेक करके दिखाती हूँ इसका चीज़ पुल। आप जितना ज़्यादा चीज़ ऐड करेंगे उतना ही ज़्यादा चीज़ पुल और ज़्यादा आएगा, लेकिन हमें इतना ज़्यादा चीज़ नहीं चाहिए था तो हमने नॉर्मली थोड़ा चीज़ ऐड किया है। तो ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी डिलीशियस था। और फिर से मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए। तो रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर से लाइक करिए, एक प्यारा सा कमेंट भी दीजिए और वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा और प्लीज़ हमारे साथ जुड़े रहिए। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। जज़ाकल्लाहु खैर।